Hello friends, स्वागत है आप सभी का अपनी YouTube channel eduon में। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे square. So this is part one. इस वीडियो में हम 1 से लेकर 125 तक के जो square है वो हम इजी ट्रिक से कैसे कर सकते हैं उसकी ट्रिक्स देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं ये वीडियो। तो देखिए यहाँ पर नंबर दिया गया है 25। ओके, सो आज के वीडियो में हम कई ट्रिक्स देखेंगे, उसमें से पहली ट्रिक्स है a number with unit digit 5। तो कहने का मतलब ये है कि अगर कोई नंबर दिया गया होगा तो उसमें यहाँ पर जो लास्ट में जो नंबर है अगर वो 5 होगा तो यह ट्रिक लागू होगी। ओके, तो देखते हैं यह ट्रिक कैसे होगी। अगर जनरली हमें square करना हो तो हम कैसे करेंगे, तो हम ऐसे लिखेंगे यहाँ 25 मल्टीप्लाई बाई 25, यहाँ एक जीरो आएगा, यहाँ 25 टू ज़ा 5 0 और ये 25 फाइव ज़ा 125। तो यहाँ इस तरह यहाँ 5 2 और 6 इस तरह हम square करेंगे। अगर ये नंबर छोटा हुआ तो हम इजीली कर सकते हैं, लेकिन अगर ये नंबर बड़ा हुआ तो ये प्रोसेस है वो बहुत लॉन्गर हो जाएगा। ओके, तो short trick की मदद से हम इसको कैसे कर सकते हैं, तो देखिए यहाँ हमें नंबर यूनिट डिजिट नंबर दिया गया है 5, तो हमें क्या करना है कि ये 5, तो हमको मालूम है 5 का square कितना होगा। सो 5 का square होता है 25। ओके, सो 25 हमें एज इट इज लिख देना है। बाद में क्या करना है कि यहाँ फर्स्ट नंबर देखना है हमें, ये टेंस प्लेस पर जो नंबर दिया गया है वो 2 है, तो हमें मालूम होगा ऐसे होगा 1 2 3 4 5, तो नंबर से इस तरह लाइन में होते हैं। तो जो नंबर दिया गया है हमें उसके बाद का नंबर यानी 2 दिया गया है तो उसके बाद का नंबर यानी 3, तो ये नंबर का Multiplication उसके बाद के नंबर के साथ करना होगा। तो 2 का Multiplication हम 3 के साथ करेंगे यहाँ, क्योंकि यहाँ 2 दिया गया है उसके बाद का नंबर होगा 3, तो 2 का Multiplication हम अगर 3 के साथ करें तो कितना आएगा, 2 3 जा 6, तो यहाँ हम 6 लिखेंगे। So 625 which is our answer. एक ही स्टेप में आ गया, इतनी लेंथी प्रोसेस करने की हमको जरूरत नहीं है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है 65। So this trick is apply to the number having unit digit 5। Okay, so यहाँ 5 दिया गया है। ओके, सो 5 का square कितना होगा, 25। ओके, और 6 के बाद कौन सा नंबर आएगा, 7, तो 6 और 7 का Multiplication कितना होगा, 42, तो यहाँ आगे 42 लिख देना हमें। सो 4225 विच इज अवर आंसर। अगर इसको आप कन्वेंशनल मेथड से करने के लिए ट्राई करेंगे तो इतना लेंथी प्रोसेस आपको करना पड़ेगा। यहाँ 0 लिखेंगे, बाद में यहाँ नंबर लिखेंगे और ये 5 के साथ लिखेंगे और इन दोनों का एडिशन करेंगे तो यहाँ हमारा आंसर आएगा। सो इतनी ज़्यादा प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्टली क्या करना है, यहाँ पर 5 है तो उसका square 25 लिखना है और जो नंबर दिया गया है उसके बाद के साथ उसका जो कंसेक्यूटिव नंबर है बाद का उसके साथ उसका Multiplication है वो यहाँ पर 2 डिजिट में हमको लिख देना है। इजी है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है 85, तो 5 का square, 5 का square कितना होगा, 25। ओके, सो 25 एंड 8 के पीछे कौन आता है? 9। तो 8 और 9 का, 9 का Multiplication कितना हुआ? 72। सो 7225 विच इज आवर आंसर। एकदम short trick है। So this are the question for practice. तो 2 मिनट वीडियो पॉज कीजिए और ये दिए गए क्वेश्चन को अपने आप से करने के लिए ट्राई करें। ओके, तो यहाँ पहला क्वेश्चन दिया गया है 35 Square, तो यहाँ 5 दिया गया है तो 5 का Square 25 और 3, 3 के बाद कौन आता है? 4। सो 3 4 जा 12, सो 1225 which is our answer. Next 5, 5 का Square 25, ओके, और 7, 7 के पीछे कौन आता है? 8, सो 7 8 जा 56। नेक्स्ट 45, 5 का Square 25 और 4 मल्टीप्लाई बाय उसके बाद कौन आता है? 5, सो 4 5 जा 20, सो 2025 विच इज आवर आंसर। यहाँ 95 का Square, पीछे 5 है तो 25 और 9 मल्टीप्लाई बाय 10 कितना होगा? 10 9 जा 90, सो 9025 विच इज आवर आंसर। तो इस तरह आप एकदम इजी ट्रिक से ये कोई भी क्वेश्चन है सोल्व कर सकते हैं जिसके पीछे यूनिट डिजिट 5 दिया गया होगा। ओके, आइए देखते हैं नेक्स्ट ट्रिक। सपोज नंबर दिया गया है 25 से लेकर 75 के बीच में, क्योंकि 1 से लेकर 25 तक का जो Square है वो तो हमें ओरली आता ही है, तो हमें 25 से लेकर 125 के बीच में जो नंबर है उसका Square फाइंड करना है। तो यहाँ पर नंबर दिया गया है 46, तो ये ट्रिक है जो नंबर 25 से लेकर 75 के बीच में है जो नंबर, उसके लिए अप्लाई होगी। ओके, तो देखिए यहाँ पर कैसा होगा कि ये 46 है तो ये नंबर कौन से नंबर के नजदीक है? तो 50। तो यहाँ हम 50 को बेस कंसीडर करेंगे। So number 50 which is consider as a based over here. Okay, so यहाँ कोई भी नंबर 25 से लेकर 75 के बीच में दिया गया होगा, सो वो नंबर 50 से कितना कम है या 50 से कितना ज्यादा है वह फाइंड करना होगा। तो ये नंबर 50 से कितने कम है, तो 50 से ये कितने कम है? 4 कम है। ओके, सो यहाँ हमें 4 लिखना है, सपोज 4, और 4 का Square कितना होगा? 16। सो यहाँ जो नंबर आता है तो उसका लास्ट 2 डिजिट क्या आएगा? 16, क्योंकि ये नंबर 50 से जितने कम है, जितने कम है उतना Square, उसका Square लिखना होगा यहाँ पर, तो 16 आया। ओके, बाद में हमें क्या करना है कि ये नंबर कितना कम है? 4, तो हमें क्या करना है कि 25 लिखना है। जब नंबर 25 से लेकर 75 के बीच में हो तो हमें क्या करना है कि 25 में से उतने नंबर कम करने हैं, जो नंबर दिया गया है वो 50 से जितने कम है उतना। तो यहाँ कितने कम है? 50 से 4 कम है। ओके, ये नंबर 4 कम है तो यहाँ हमें 4 लिखना है, और कम है इसीलिए यहाँ हमें 25 में से अब हम सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा यहाँ पर 25 में से 4 यानी 21। तो यहाँ क्या लिखना होगा? 21।
So two one one six which is our answer. एक बार हम इसको कन्वेंशनल मेथड से भी ट्राई कर ले ताकि आपको पता चल जाए कि कितनी देर लगेगी। सपोज यहाँ Square करना हो तो हम इस तरह करेंगे, तो देखिए यहाँ एक जीरो आएगा, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, यहाँ टू, फोर फोर जा सिक्सटीन और टू एटीन, यहाँ देखिए थर्टी सिक्स, तो यहाँ आएगा सिक्स थ्री, यहाँ सिक्स फोर जा और थ्री कितना होगा ट्वेंटी सेवन, तो सिक्स वन और यहाँ two, so two one one six इतनी मेथड के बाद यहाँ आया तो यहाँ हम डायरेक्टली ये नंबर लेकर आ गए। ओके, तो अगर आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो आप जल्दी से ये सोल्व कर पाएंगे। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन यहाँ दिया गया है 41, तो ये नंबर है 25 और 75 के बीच में। ओके, सो ये 50 से कितने कम है, 50 से कितने कम है ये नंबर, 9 कम है। सो 9 का Square क्या होगा 81, तो जो चार डिजिट का हमारा आंसर आएगा तो 81 कहाँ पे होगा, लास्ट टू डिजिट में। सो यहाँ हम 81 लिखेंगे। ओके, अब ये नंबर 50 से कम है, कम है क्या है 50 से कम है, तो हमें क्या करना होगा कि 25 में से सब्ट्रैक्ट करना होगा कितना 9, क्योंकि ये नंबर 50 से कितने कम है 9, तो 25 में से 9 जाएगा तो कितना आएगा 16, तो यहाँ लिखे 16। So 1681 which is our answer. देखिए एक और क्वेश्चन, तो यहाँ हम लिखेंगे 12। ओके, तो देखिए यहाँ आंसर आएगा 9 6, यहाँ 1 कैरी थी तो 2 और 1 कितना आया 3 और 1, so 1369 which is our answer. तो डायरेक्टली विथआउट मोर कैलकुलेशन आप इसको इमेजिन करके भी कर सकते हैं, लेकिन आपको दिखाने के लिए मैं इतनी सारी यहाँ लॉन्ग प्रोसेस कर रहा हूँ। ओके, आइए देखते हैं एक और क्वेश्चन। ओके, यहाँ नंबर दिया गया है 56। देखिए आगे के जितने हमने क्वेश्चन किए वो नंबर थे 50 से कम, लेकिन ये है वो 50 से ज्यादा है, ये नंबर है 50 से ज्यादा है। तो 50 से कितना ज्यादा है ये नंबर 6, तो 6 का Square कितना होगा 36, तो जो आंसर आएगा उसके लास्ट टू डिजिट कौन होंगे 36। ओके, देखिए अब ये 6 ज्यादा है तो हमें क्या करना है 25 में 6 ऐड करना है। अगर कम होगा तो सब्ट्रैक्ट करेंगे और ज्यादा होगा तो हम ऐड करेंगे। तो 25 में 6 यानी कितना 31, सो 3 1 यहाँ प्लेस करेंगे, so 3136 which is our answer. आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ क्वेश्चन दिया गया है 68 Square. ओके, सो 68 Square यानी 50 से कितना ज्यादा है ये नंबर, 50 से ज्यादा है 18। ओके, 18 ज्यादा है, सो 18 का Square क्या होगा 24। ओके, सो यहाँ हमारा जो नंबर आएगा वो 4 डिजिट में होगा, तो यहाँ हम लास्ट के 2 डिजिट एज इट इज यहाँ लिख देंगे। तो एक नंबर यहाँ हमारा रिमेनिंग रहता है वो क्या हुआ, कैरी। ओके, देखिए अब कितना ज्यादा है ये 50 से 18, तो हमें क्या करना है कि 25 में 18 ऐड करने हैं। तो 25 में हम 18 ऐड करेंगे तो कितना आएगा, 43। ओके, सो यहाँ 43 हम लिखेंगे, तो यहाँ क्या आएगा आंसर हमारा 4 2, ये 3 और ये 3 ऐड करें तो 6 और यहाँ 4, सो 4 6 2 4 which is our answer. Directly ये क्वेश्चन आप सोल्व कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ क्वेश्चन दिया गया है 46 Square. ओके, तो ये 50 से कम है, 50 से कम है, कितना कम है, 4 कम है। ओके, तो 4 का Square क्या होगा, 16, 4 का Square 16, यानी लास्ट 2 डिजिट कितना होगा, 16। अब देखिए यहाँ कितना कम है, 4 कम है, तो 25 में से 4 जाएगा तो कितना आएगा, 21। सो 2116 विच इज अवर आंसर। आई बात समझ में? नेक्स्ट देखिए ये क्या है, 38। तो 38 क्या है, अगेन कम है, कितना कम है, 12 कम है, तो 12 कम है तो 12 का Square क्या होगा, 144। तो लास्ट के 2 डिजिट में हम लिखेंगे 4 4 और 1 आएगा कैरी। ओके, कितना कम है यहाँ, 12 कम है, तो 25 में से अगर आप 12 को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो कितना आएगा, 13, और 13 और 1 यहाँ पर कितना आएगा, 14। सो 1444 विच इज अवर आंसर। आई बात समझ में? देखिए एक और क्वेश्चन, सपोज यहाँ 58 दिया गया है तो ये क्या है, ज्यादा है, ये नंबर है वो 50 से ज्यादा है, कितना ज्यादा है, 8 ज्यादा है। ओके, तो 8 का Square कितना होगा, 64, 8 का Square कितना होता है, 64, और ये कितने ज्यादा है, 25, अ, 50 से 8, सो 25 में अगर हम ऐड करें इसको तो कितना आएगा, 33। सो 3364 विच इज अवर आंसर। आई होप ये आपको समझ में आ रहा है। ओके, सो क्वेश्चन नंबर 4 और क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए।
तो ये थे 1 से लेकर 75 तक के Square. आगे के वीडियो में हम देखेंगे 76 से लेकर 1000 तक के नंबर के Square हम short trick की मदद से कैसे करेंगे। तो आई होप ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। तो ऐसे ही धमाकेदार tricks देखने के लिए लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल eduon। Thank you.